नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। रांची साहिबगंज में हुए अवैध खनन मामले में ग्रिड कंसल्टेंट के आर्किटेक्ट बिनोद सिंह से आज ED पूछताछ करेगी। बिनोद सिंह को पूछताछ के लिए पहले ही समन भेजा गया था। 11 बजे ही उन्हें ED ऑफिस पहुंचना था, लेकिन वो नहीं पहुंचे। वहीं इस मामले में सीएम के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिंटू से कल पूछताछ की जाएगी। ED ने अवैध खनन की जांच के दौरान 3 जनवरी को साहिबगंज के उपायुक्त रामनिवास यादव, मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू और ग्रिड कंसल्टेंट के मालिक विनोद सिंह सहित अन्य लोगों के 12 ठिकानों पर छापा मारा था। छापेमारी के दौरान विनोद सिंह के रांची स्थित आवास से 25 लाख रुपए कैश सहित कई महत्वपूर्ण दस्तावेज जब्त किए गए थे। इसी अवैध खनन मामले को लेकर सीएम के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिंटू से कल पूछताछ होगी। इससे पहले भी अभिषेक प्रसाद पिंटू से ED पूछताछ कर चुकी है। आज से 2 साल पहले 3 अगस्त 2022 को बुलाया था, तब उनसे ED ने करीब 9 घंटे तक पूछताछ की थी। तब ED ने अवैध खनन, खनन पट्टा आवंटन और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पिंटू से सवाल जवाब किए थे। पिंटू से उनके परिवार के सदस्यों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। साथ ही उनके और उनके परिवार के सदस्यों की आय के विभिन्न स्रोत के बारे में सवाल पूछे थे। ED ने इस मामले में साहिबगंज के पत्थर कारोबारी कृष्णा खुड़ानिया को भी समन भेजा है। उन्हें पूछताछ के लिए 17 जनवरी को बुलाया गया है। ED रेड में पत्थर कारोबारी कृष्णा खुडानिया के आवास से जांच एजेंसी को 6 लाख रुपए कैश, संपत्ति के कागजात और 30 बेनामी बैंक खाते मिले थे। ED को आशंका है कि दूसरों के नाम पर बैंक खाते खोलकर उनके जरिए अवैध कमाई का ट्रांजैक्शन किया जा रहा था। जांच एजेंसी ने उन लोगों को चिन्हित कर लिया है। ED अब खुडानिया से पूछेगी कि इन बैंक खातों को उन्हें अपने घर में क्यों रखा था। इनसे पूछताछ के बाद उन सभी 30 खाताधारकों से भी पूछताछ की जाएगी जिनके नाम से खाते हैं। 11 जनवरी को साहिबगंज डीसी को ED ने समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन साहिबगंज के डीसी रामनिवास यादव पूछताछ के लिए 11 जनवरी को हाजिर नहीं हुए। उन्होंने ED को पत्र लिखकर सूचित किया कि सरकार द्वारा लिए गए फैसले के आलोक में वह बिना अनुमति के पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हो सकते हैं। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।